हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल knowledgepoint में। दोस्तों आज मैं फिर आप सभी के लिए मध्य प्रदेश पुलिस के प्रीवियस ईयर के पेपर के सॉल्यूशन का वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों इसके पहले में भी मैं इस पर वीडियो बना के डाल चुका हूं, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, या तो आप हमारे चैनल पे भी जाकर इसे देख सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं, मध्य प्रदेश पुलिस की वैकेंसी आई हुई है जिसके पेपर अगस्त में होने वाले हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होने वाला है। इसमें मध्य प्रदेश पुलिस में आए हुए सारे क्वेश्चन के वीडियो मैं आपके लिए बना के डालते जा रहा हूँ। तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। यदि ए अकेला किसी कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है और बी की तुलना में ए तीस परसेंट अधिक कार्यकुशल है, तो उन दोनों को साथ मिलकर कार्य पूरा करने में कितना समय लगेगा? तो दोस्तों ये टाइम एंड वर्क का है, कार्य क्षमता वाला सवाल है। तो आपको बस हमेशा कभी भी ध्यान रखना है, कार्य क्षमता का आकलन कभी भी एक दिन के काम से किया जाता है। तो ए अकेला किसी काम को अगर पंद्रह दिन में करता है तो इसके एक दिन का काम जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा एक बटे पंद्रह। अब कहा गया ए की कार्य क्षमता जो है वो बी की कार्य क्षमता से तीस परसेंट अधिक है, यानी ये बी के एक सौ तीस परसेंट के बराबर हो जाएगा। तो अभी अगर यहाँ से बी का मान निकालें तो ये ए का मान दिया हमारे पास एक बटे पंद्रह हंड्रेड, इसके साथ इंटू में रहेगा और नीचे आ जाएगा हमारा एक सौ तीस। ये ज़ीरो से हम ये ज़ीरो काटेंगे, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, तो इनके एक दिन का जो काम आ जाएगा, बी के एक दिन का जो काम आ जाएगा वो हो जाएगा हमारा दो बटे उनचालीस। तो बी का जो टोटल दिन आ जाएगा, वापस इसको पलटा लेंगे तो उनचालीस बटे दो दिन। अगर बी अकेला किसी काम को करेगा तो वो उनचालीस बटे दो दिन लेगा, लेकिन हमें बोला है दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे। तो फिर से हम अब एलसी मेथड लगाते हैं। ए अगर किसी काम को पंद्रह दिन में करेगा तो बी जो होगा वो उनचालीस बटे दो दिन में करेगा। तो दोस्तों जब ऐसा बटे वाला आता है तो मैं इसके अब शानदार सी ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों जब कभी भी अगर बटे वाला सा आता है तो एलसीएम केवल ऊपर का लिया जाता है। अब पंद्रह और उनचालीस का एलसीएम हमें नहीं पता तो हम इसे डायरेक्ट इंटू में लिख देते हैं, पंद्रह इंटू उनचालीस, तो पंद्रह से पंद्रह कट गया तो ये हमारा हो जाएगा थर्टी नाइन, और उनचालीस उनचालीस कटा तो नीचे आया पंद्रह और पंद्रह और नीचे दो भी लिखा है, इसलिए पंद्रह दूनी दोनों का इंटू कर देंगे तो पंद्रह दूनी हो जाएगा हमारा तीस, तो ये हमारा हो जाएगा सिक्सटी नाइन। तो जो हमारा ए प्लस बी हो जाएगा टोटल कितने दिन में करेंगे तो ये हमारा जाएगा पंद्रह इंटू उनचालीस बटे ये हो जाएगा हमारा सिक्सटी नाइन। अगर हम तीन से काटते तीन एक कम तीन, तीन त्रक्का नौ, ये हो जाएगा तीन दूनी छः, तीन त्रक्का नौ। अगर हम इसको सॉल्व करते तो ये अब हमारा हो जाता है पंद्रह तिया पैंतालीस के पाँच, हाथ के लिए चार, पंद्रह कम पंद्रह और चार उन्नीस, एक सौ पंचानवे बटे तेईस दिन। और अगर फिर हम इसे सही बटे में तोड़ते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा आठ सही ग्यारह बटे तेईस दिन। एक सौ पंचानवे बटे तेईस को अगर हम सही बटे में चेंज करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा आठ सही ग्यारह बटे तेईस दिन। तो दोनों मिलकर इस काम को जो कंप्लीट करेंगे वो आठ सही ग्यारह बटे तेईस दिन में करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक रेडियो सेट को नौ सौ साठ रुपये में बेचने से एक आदमी को चार परसेंट का नुकसान उठाना पड़ता है, तो सोलह परसेंट का लाभ लेने के लिए उसे किस मूल्य पर बेचना चाहिए? तो दोस्तों लाभ हानि का क्वेश्चन है और मैं इसकी एक शानदार सी ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ जिससे आप बहुत ही कम समय में इस सवाल को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों इसकी ट्रिक हो गया, हमें दिया गया है कि नौ सौ साठ रुपये में बेच रहे हैं, हमें एस पी वन दिया हुआ है, चार परसेंट का नुकसान होता है तो सोलह परसेंट का लाभ रोकने के लिए किस मूल्य पर बेचना चाहिए, तो एस पी टू निकालना है। तो दोस्तों इसका डायरेक्ट फार्मूला हो जाता है एस पी टू बराबर हो जाएगा हमारा एस पी वन, ये जो दिया हमारा नौ सौ साठ इंटू दूसरा परसेंट, तो दूसरा परसेंट हमारा सोलह परसेंट का प्रॉफिट दिया है, इसलिए हम इसे जोड़ के लिख देंगे तो एक सौ सोलह और बटे पहला परसेंटेज हमें चार परसेंट का नुकसान दिया इसलिए घटा के लिख देंगे सौ में से तो नाइन्टी सिक्स। अब बस हम इसे काट देते हैं, नाइन्टी सिक्स में से नाइन्टी सिक्स ये दस बार कटेगा और दस में एक सौ सोलह का अगर हम इंटू कर देते हैं तो ये हमारा आ जाएगा ग्यारह सौ साठ रुपये। तो उसे सोलह परसेंट का लाभ लेने के लिए ग्यारह सौ साठ रुपये में बेचना होगा। इस तरह इस सवाल का राइट आंसर हुआ ऑप्शन नंबर टू ग्यारह सौ साठ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 120 सेंटीमीटर स्क्वायर है, यदि इसका एक विकर्ण 24 सेंटीमीटर है तो समचतुर्भुज का परिमाप बताइए। तो दोस्तों ये मेंसुरेशन का क्वेश्चन है समचतुर्भुज का। आपको समचतुर्भुज का एरिया दिया है और उसका विकर्ण दिया है तो समचतुर्भुज का परिमाप बताना है। तो दोस्तों समचतुर्भुज के जो पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा फोर इंटू ए, तो हमें समचतुर्भुज की भुजा निकालना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं इसकी एक शानदार सी ट्रिक आपको बताने वाला हूँ जिसके द्वारा आप आसानी से समचतुर्भुज का का जो होता है भुजा निकाल सकते हैं, जिसकी सहायता से आप इसका परिमाप निकालेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको एरिया अगर दिया है तो सबसे पहले आप एरिया से तो दूसरा विकर्ण निकाल लेते हैं। इसके एरिया का फार्मूला होता है एक बटे दो D one into D two और इसी का एरिया का मान हमको दिया गया है एक सौ बीस। तो अब हम इसमें मान रख देते हैं तो ये हमारा हो जाएगा एक बटे दो डी वन हमारा दिया है चौबीस इंटू डी टू, सबसे पहले हम निकालेंगे तो हमारा हो जाएगा एक सौ बीस। तो दोस्तों चौबीस से ये जो होगा हमारा चौबीस पंचे एक सौ बीस और यहाँ जो करेंगे तो पाँच दूनी दस, तो डी टू हो जाएगा हमारा दोस्तों दस। अब अब डी वन और डी टू अगर हम आपको दिए तो इसकी सहायता से ए निकालने का एक शानदार सा फार्मूला मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये हो जाता है फोर ए स्क्वायर बराबर D one square plus D two square. तो यहाँ से हम ए का मान अगर निकालते हैं तो फोर ए स्क्वायर बराबर डी वन हमारे पास चौबीस दिया है तो चौबीस का वर्ग हो जाएगा दोस्तों आपका पाँच सौ छिहत्तर प्लस डी टू हमारा दस दिया है तो दस का वर्ग हो जाएगा हमारा पाँच सौ, तो ये हमारा हो जाएगा छः सौ छिहत्तर। और जब हम इसका ए छः सौ छिहत्तर तो अब हम चार से इसको काटते हैं तो चार से अगर हम इसको काटते हैं तो ये हमारा कट जाएगा, तो हमारा हो जाएगा चार दूनी चार एक कम चार बचे दो हो गए सत्ताईस, चार छः चौबीस बचे तीन हो गए छत्तीस, चार नाम छत्तीस, वन सिक्सटी नाइन। तो जो ए का जब इसका हम अगर वर्गमूल निकालेंगे तो वन सिक्सटी नाइन का जब हम अगर वन सिक्सटी नाइन का जब हम वर्गमूल निकालते हैं तो ए का जो मान आ जाएगा हमारा ए बराबर जो हो जाएगा हमारा वन सिक्सटी नाइन का जब हम वर्गमूल निकालेंगे तो ये हो जाएगा तेरह। तो हमारे पास समचतुर्भुज की जो भुजा आ गई वो आ गई हमारे पास तेरह। तो उसका जो पैरामीटर हो जाएगा, पेरीमीटर होता वर्ग की तरह होता four into N H R into तेरह, तो तेरह चौके बावन, तेरह चौके बावन सेंटीमीटर। तो इस तरह सवाल का राइट आंसर हुआ ऑप्शन नंबर फोर बावन सेंटीमीटर। दोस्तों पहले हमें क्षेत्रफल से दूसरा विकर्ण निकालना पड़ेगा जो हमारे पास दस आया, फिर दोनों विकर्ण दिए हैं और भुजा निकालना हो तो इसका ये डायरेक्ट शॉर्टकट फार्मूला है जिसकी सहायता से आप आसानी से इन प्रश्नों को बना सकते हो। तो हमारे ए का जो मान आ गया वो तेरह, फिर हमने फोर इंटू ए लगा दिए तो इस प्रकार हमारा पैरामीटर आ गया बावन सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह x square minus eleven x plus two को थ्री एक्स माइनस वन से विभाजित करें और भागफल ज्ञात करें। तो दोस्तों इस सवाल को करने का तरीका होता है नॉर्मल जैसे हम भाग देते हैं वैसे ही करते हैं। तो ये हमारा हो जाएगा पंद्रह एक्स स्क्वायर माइनस का इलेवन एक्स प्लस का टू, इसको हमको डिविजिबल करना है थ्री एक्स माइनस वन से। तो दोस्तों हम थ्री एक्स का इसमें भाग देते हैं तो दोस्तों ये हमारा हो जाएगा तीन पाँच छः पंद्रह और एक्स में एक्स स्क्वायर का भाग देंगे तो एक एक्स बचेगा, अब इस पाँच एक्स का गुणा ये दोनों में करें तो ये हमारा हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह एक्स स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा हमारा पाँच एक्स, पाँच एक्स। तो अब हमें इसको काटना होगा तो हम चिन्ह चेंज कर देते हैं, ये हमारा बन जाएगा माइनस, ये हमारा बन जाएगा प्लस, को काटेंगे तो ये प्लस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का सिक्स एक्स प्लस का टू। फिर हम भाग देते हैं तो ये माइनस का चिन्ह आ जाएगा, एक्स एक्स कट जाएगा, हमारे पास बचेगा सिर्फ तीन दूनी छः, दो का गुणा इसमें करेंगे तो हमारा हो जाएगा माइनस का सिक्स एक्स माइनस का टू, तो माइनस माइनस ये हमारा जाएगा प्लस का टू। फिर हम अगर इसका साइन चेंज करेंगे तो ये हमारा जाएगा प्लस, ये हो जाएगा हमारा माइनस। अब अगर इन दोनों को करेंगे तो इससे ये कैंसिल, ये कैंसिल, तो हमारे पास जो भागफल आया वो आया हमारा पाँच एक्स माइनस दो। इस प्रकार इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू पाँच एक्स माइनस दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विमल ने बारह रुपये प्रत्येक के हिसाब से दस कलम और छः रुपये के हिसाब से पंद्रह पेंसिल को खरीदा तथा प्रत्येक कलम को चौदह रुपये में बेच दिया, तो उसे पैंसठ रुपये का कुल लाभ प्राप्त करने के लिए उसे प्रत्येक पेंसिल को कितने रुपए में बेचना चाहिए।
तो दोस्तों सबसे पहले हमें इस सवाल में सबसे पहले तो हम कुल सीपी निकालते हैं। तो जो हमारा जो कुल सीपी जो निकलेगा, सबसे पहले सवाल में हम कुल सीपी निकालते हैं, कुल क्रय मूल्य कितना होगा। तो दोस्तों हमने बारह रुपये के हिसाब से दस पेंसिल खरीदी तो ये हमारा हो जाएगा बारह इंटू दस प्लस, फिर हमने छः रुपये के हिसाब से पंद्रह पेंसिल खरीदी तो ये हो जाएगा छः इंटू पंद्रह, तो ये हमारा हो जाएगा बारह धाम एक सौ बीस प्लस पंद्रह छः नब्बे। तो इस प्रकार ये हमारा टोटल सीपी आया बारह और नब्बे, ये हमारा हो जाएगा दो सौ दस रुपये। तो हमारा कुल सीपी जो आया वो आया दो सौ दस रुपये। अब हमें प्रत्येक कलम को चौदह रुपये में बेचना है, तो कुल एसपी जो आ जाएगा हमारा, कुल एसपी जो आ जाएगा हमारा चौदह रुपये, प्रत्येक कलम को चौदह रुपये के, तो चौदह इंटू कुल कलम कितनी हो गई। तो पहले हमने कितनी कलम खरीदा था, दस कलम खरीदा था, फिर हमने पंद्रह पेंसिल खरीदी। तो इस सवाल में रखिए हमारे पास कलम और पेंसिल अलग अलग चीज़ें दी गई है। तो हमारे पास एसपी निकालने के लिए सबसे पहले हमें ये बोल रहा है प्रत्येक कलम को चौदह रुपये में बेचना, तो सिर्फ हमें कमल पे ध्यान देना है। तो कलम जो हो जाएगा हमारा चौदह रुपये के हिसाब से दस कलम, तो ये हो जाएगी हमारी एक सौ चालीस रुपये, एक सौ चालीस रुपये। लेकिन हमें जो चाहिए पैंसठ रुपये का लाभ होना है, तो हमारा जो कुल एसपी जो हो जाएगा हमारा, कुल जो एसपी हो जाएगा हमारा वो दो सौ दस प्लस पैंसठ, दो सौ दस प्लस पैंसठ तो हमारा हो जाएगा पाँच छः और एक सात दो सौ पचहत्तर रुपये। दो सौ पचहत्तर रुपये कुल एसपी होना चाहिए, जिसमें से हमने एक सौ चालीस प्राप्त कर लिए। तो हमारा शेष कितना बच गया एसपी, तो शेष कितना बच गया, तो दो सौ पचहत्तर माइनस एक सौ चालीस, तो हमारा बच जाएगा पाँच, सात में से चार गए तीन, और ये हो जाएगा हमारा एक सौ पैंतीस। तो एक सौ पैंतीस रुपये का हमको जो होना चाहिए टोटल पेंसिल जो हमें बेचना है। तो ये हमारे जो प्रत्येक पेंसिल की जो कीमत आ जाएगी वो हो जाएगी हमारी एक सौ पैंतीस बटे, और हमारे पास टोटल पंद्रह पेंसिल है, अगर हम पंद्रह का इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारा होता है पंद्रह ही नब्बे जो होता है वो एक सौ पैंतीस होता है। तो जो हमारे प्रत्येक पेंसिल की जो कीमत हो जाएगी वो नौ रुपये हो जाएगी। दोस्तों एक बार फिर मैं इस सवाल को आपको समझा देता हूँ। हमने बारह रुपये के हिसाब से दस पेंसिल खरीदी थी और छः रुपये के हिसाब से पंद्रह पेंसिल खरीदी थी, तो इस प्रकार हमारा कुल सीपी आ गया था दो सौ दस और हमें कुल पैंसठ रुपये का लाभ चाहिए, तो हमारा ये आ जाएगा दो सौ पचहत्तर रुपये हमारे पास टोटल एसपी आना चाहिए। अब इसमें से हमने कलम को चौदह रुपये के हिसाब से बेच दिए तो हमारे को प्राप्त हुए एक सौ चालीस रुपये। तो शेष हमें कितना प्राप्त करना है, एक सौ पैंतीस, तो एक सौ पैंतीस रुपये में हमें बाकी कलम, बाकी जो पेंसिल को जो होगा वो बेचना होगा। तो ये हमारा प्रत्येक पेंसिल की कीमत आ जाएगी एक सौ पैंतीस बटे पंद्रह यानी नौ रुपये। इस प्रकार हम प्रत्येक पेंसिल को कितने रुपये में बेचना होगा, तो हमें नौ रुपये में बेचना होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान लंबाई की दो रेलें समानांतर लाइन पर समान दिशा में 46 किलोमीटर प्रति आवर और 42 किलोमीटर प्रति आवर की चाल से चल रही है। तेज रेलगाड़ी 180 सेकंड में धीमी रेलगाड़ी को पार करती है। प्रत्येक रेलगाड़ी की हमें लंबाई बताना है। तो दोस्तों रेलगाड़ी का सवाल जैसे इसमें बोला समान लंबाई की दो रेलें हैं तो हमें मान लेंगे, माना रेलगाड़ी की लंबाई कितनी होगी, माना ट्रेन की लंबाई हमारी कितने मीटर हो गई, एक्स मीटर हो गई। अब दोस्तों इसमें लिखा हुआ दो रेलें समान दिशा में जाती है, तो समान दिशा में जाती है तो समान दिशा में जो जाती है तब जो हमारा चाल हो जाती है वो जो हो जाती है चाल जो हो जाती है हमारी माइनस हो जाती है, तो छियालीस माइनस बयालीस यानी चार किलोमीटर प्रति आवर। इसे हम मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा पाँच बटे अठारह का हम गुणा कर देंगे तो दो दूनी चार, दो इनाम अठारह, तो हमारी जो नेट स्पीड आ जाएगी, जो नेट चाल आ जाएगी वो हो जाएगी हमारी दस बटे नौ मीटर प्रति सेकंड। अब दोस्तों हम चाल बराबर यहाँ पे सूत्र लगाते हैं तो हमारे पास जो चाल बराबर सूत्र होता है वो होता है हमारा दूरी बटे समय। दूरी दूरी यानी रे, दोनों रेलगाड़ी की हमें लंबाई निकालना है तो दूरी हमेशा जो होती है जुड़ जाती है तो एक्स प्लस एक्स हो जाएगा बटे में ये इसे कितने सेकंड में पार कर रही है, 180 सेकंड में पार कर रही है, तो डिवाइडेड बाय वन एट्टी, तो चाल बराबर ही हो गया हमारे पास दूरी बटे समय, तो ये हो जाएगा हमारा नौ दूनी अठारह जीरो, फिर बीस का गुणा ले जाके दस में करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा एक्स और एक दो एक्स बराबर हो जाएगा हमारा दो सौ, तो हम दो से अगर इसको काटेंगे तो ये हमारा हो जाएगा सौ मीटर। तो हमारी जो प्रत्येक रेलगाड़ी की जो लंबाई आ जाएगी वो हो जाएगी हमारी सौ मीटर। तो प्रत्येक रेलगाड़ी की जो लंबाई आएगी सौ मीटर। इस प्रकार इस सवाल का राइट आंसर हुआ option number A hundred metre. Next question है, पाँच सदस्यों की औसत आयु इक्कीस वर्ष है, यदि सबसे छोटे सदस्य की आयु पाँच वर्ष है तो सबसे छोटे सदस्य के जन्म के समय परिवार की औसत आयु कितनी थी? तो दोस्तों मैं बताना कि जब इस छोटे सदस्य का जन्म हुआ होगा तब परिवार की औसत आयु कितनी थी। तो दो सबसे पहले तो हमें ये पांच सदस्य की औसत आयु इक्कीस वर्ष दिया है, तो इनका सबसे पहले हम योग निकाल लेंगे। तो पांच सदस्यों का योग कितना आ जाएगा हमारे पास, इक्कीस इंटू पाँच हो जाएगा पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, एक सौ पाँच वर्ष। लेकिन हमसे पूछा जब छोटे सदस्य की आयु अब इस समय पाँच वर्ष है तो उसके जन्म के समय आयु बताना। तो जब छोटे सदस्य का जन्म हुआ होगा, जब छोटे सदस्य का जन्म हुआ होगा यानी पाँच साल पहले की बात हो रही होगी, अभी जब वो पाँच साल का है तो जब इसका जन्म हुआ होगा यानी हमें इनडायरेक्टली पाँच साल पहले की बात बोल रहा है, तो एक सौ पाँच में से हम पाँच माइनस कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा सौ वर्ष। यानी जब छोटे सदस्य का तुरंत जन्म ही हुआ होगा तब इनकी आयु का योग बीस रहा होगा, तो इसका जो औसत आ जाएगा, औसत आ जाएगा बराबर योग बटे संख्या। दोस्तों जब बच्चे का जन्म हुआ तो संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होगा, संख्या हमारे पास पाँच ही है, तो जब इसको काटेंगे तो ये हमारा आ जाएगा बीस वर्ष। तो जब परिवार में जब बच्चे का जन्म हुआ होगा तो इसकी औसत आयु रहेगी बीस वर्ष। तो इस तरह इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, बीस साल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तार 12 सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के आकार में है, यदि तार को 14 सेंटीमीटर लंबाई वाले आयत में मोड़ा जाए तो आयत का क्षेत्रफल बताना है। तो दोस्तों जब कभी भी हमें क्षेत्रफल वाले सवाल में आपको बस एक ही चीज़ याद रखना, जब कभी भी एक आकृति को दूसरी आकृति में बदला जाता है तो उन दोनों के जो होते हैं कभी भी जो होते हैं परिमाप जो होते हैं आपस में बराबर होते हैं। तो एक तरफ जो हो जाएगा हमारा वर्ग का परिमाप, एक तरफ हमारा हो जाएगा आयत का परिमाप। तो वर्ग का परिमाप होता है हमारा फोर ए और आयत का परिमाप होता है दो कोष्टक में एल प्लस बी। हमारे पास बारह सेंटीमीटर जो दिया है वो वर्ग की भुजा दी है, तो इसका परिमाप हो जाएगा फोर इंटू बारह, ये हो जाएगा हमारा दो कोष्टक में लंबाई दी है चौदह और ये प्लस का हो जाएगा हमारा बी, तो दो से हो जाएगा दो दूनी चार, तो ये हमारा हो जाएगा बारह दूनी चौबीस बराबर में हो जाएगा हमारा चौदह प्लस बी। तो यहाँ से जो बी का मान आ जाएगा, बी का मान ये चौदह इधर में से माइनस होगा तो बी का मान जो आ जाएगा हमारे दस आ जाएगा। फिर हमें इस आयत का क्या निकालना है, एरिया निकालना है। तो हम जानते हैं आयत का एरिया का सूत्र होता है लंबाई गुणित चौड़ाई, तो लंबाई दिया है हमारे पास चौदह और हमारे पास चौड़ाई आ गई है दस, तो इस तरह से का राइट आंसर हो जाएगा एक सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमारे जो आयत का जो क्षेत्रफल आ जाएगा वो हो जाएगा एक सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक विद्यालय में सौ लड़के तथा अस्सी लड़कियों की परीक्षा की जांच की जाती है, जिसमें से अड़तालीस परसेंट लड़के और तीस परसेंट लड़कियां उत्तीर्ण होती है, तो असफल होने वाले छात्रों का प्रतिशत बताना है। तो दोस्तों हमें असफल होने वाले छात्रों का प्रतिशत बताना, तो इसके लिए हमें पहले कुल फेल छात्र निकालना पड़ेगा। उन पर अड़तालीस लड़के जो दिए हैं, अड़तालीस लड़के जो दिए हैं उत्तीर्ण दिए हैं, तो चूँकि अड़तालीस लड़के जो हुए वो पास हुए हैं, तो फेल वाले छात्र कितने हो जाएंगे, तो हमारे फेल वाले जो छात्र होंगे तो बावन परसेंट छात्र जो हो जाएंगे वो हमारे फेल वाले हो जाएंगे, इस फेल जो हो जाएंगे वो लड़के हो जाएंगे। इसी तरह हमारे पास तीस परसेंट जो लड़कियां हैं वो पास हुई है, तो हमारे पास सत्तर परसेंट जो लड़कियां होंगी वो फेल वाली हो जाएंगी, तो हमारे पास गर्ल्स कितनी हो जाएंगी फेल वाली, सत्तर परसेंट हो जाएंगी। अब हम निकाल लेते हैं हमारे पास फेल जो होंगी वो बावन परसेंट होगी, तो सौ का सीधे सीधे बावन परसेंट की जो वैल्यू आ जाएगी, सी के जो बावन परसेंट की वैल्यू आ जाएगी वो बावन आ जाएंगी, तो बावन लड़के जो हमारे फेल होंगे और फेल हमारी सत्तर प्रतिशत लड़कियाँ हैं, तो हमारे पास अस्सी लड़कियाँ हैं, तो अस्सी का जो सत्तर परसेंट आ जाएगा, अस्सी का जब हम सत्तर परसेंट निकालेंगे तो अस्सी का जो सत्तर परसेंट आ जाएगा आठ सत्ती छप्पन, तो हमारे पास जो छप्पन लड़कियाँ हो जाएंगी वो हमारे पास फेल लड़के हो जाएंगे। तो हमें कुल असफल छात्र निकालना, तो कुल असफल छात्रों का जो प्रतिशत आ जाएगा, कुल असफल छात्रों का जो प्रतिशत आएगा ऊपर टोटल फेल छात्र तो बावन प्लस छप्पन बटे में नीचे आ जाएंगे हमारे टोटल स्टूडेंट, तो टोटल स्टूडेंट कितने हो जाएंगे हमारे पास हंड्रेड प्लस अस्सी और परसेंटेज का हो जाएगा हमारे पास सौ। तो हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा हो जाएगा दो और छः हो जाएंगे आठ, पाँच और पाँच कितने हो जाएंगे हमारे दस, बटे में ये हो जाएगा हमारा एक सौ अस्सी इंटू का हो जाएगा अपना हंड्रेड। इसको सॉल्व करते हैं तो ये जीरो से ये जीरो कटेगा, दो पंचे दस, तो ये हो जाएगा हमारा दो ही नाम अठारह, नौ से इसको काटेंगे तो नौ एक कम नौ बचेगा अठारह, नौ दूनी अठारह, तो बारह पंचे ये हो जाएगा हमारा साठ परसेंट। तो ये हो जाएगा बारह इंटू पाँच जब करेंगे हम तो ये हमारा जाएगा बारह पंचे साठ परसेंट। इस तरह फील छात्रों का जो प्रतिशत आ जाएगा वो आ जाएगा हमारा साठ परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्तमान में एक माँ और बेटी की आयु का अनुपात पाँच अनुपात एक है, छः साल बाद ये अनुपात तीन अनुपात एक हो जाएगा। तो बेटी की वर्तमान आयु बताना है। तो दोस्तों इस सवाल की मैं एक शानदार सी ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ। सवाल की एक शानदार सी ट्रिक मैं आप बताने वाला हूँ, जो मैंने पहले भी इसके पहले भी जो वीडियो अपलोड किया था उसमें आपको बताया हूँ। तो आइए देखते हैं सवाल को शॉर्टकट कैसे करेंगे। दोस्तों हमारे माँ और बेटी की आयु दी है, तो मदर एंड डॉटर इन दोनों की आयु का रेशो जो दिया है वो हमारे पास पाँच अनुपात एक दिया है। छः साल बाद जो इनका रेशो हो जाता है वो हमारा कितना हो जाता है, तीन अनुपात एक हो जाता है। ये कितने साल बाद होता है, छः साल बाद होता है। तो छः साल बाद अब हम इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो पाँच एक कम पाँच और तीन एक कम तीन, ये दोनों का डिफरेंस हमारे पास आ गया दो। फिर हम ये दोनों का नीचे तिर्यक गुणा करते हैं तो ये हमारा आ गया तीन छः अठारह, छः कम छः, तो ये हमारा आ गया बारह। तो चूँकि अब ये जो हो जाएगा दो यूनिट जो हो जाएगा वो बारह के बराबर हो जाएगा। तो हमारे पास जो एक यूनिट की जो वैल्यू आई, एक यूनिट की जो वैल्यू आएगी हमारी वो हमारी छः के बराबर हो जाएगी। अब हमें किसकी आयु चाहिए, बेटी की चाहिए, तो डॉटर की जो वर्तमान आयु है वो हमारे पास एक यूनिट है, एक यूनिट है तो हमारे पास, और एक यूनिट की वैल्यू कितनी आई मेरे पास छः आई, तो जो डॉटर की जो आयु आ जाएगी वो हमारे पास आ जाएगी छः साल। तो इस तरह सवाल का राइट आंसर हुआ ऑप्शन नंबर टू छः साल। दोस्तों यही अगर हमें मदर की प्रेजेंट आयु पूछता तो प्रेजेंट मदर की प्रेजेंट आयु कितनी हमारे पास पाँच यूनिट है, मदर की प्रेजेंट आयु हमारे पास पाँच यूनिट है, तो हमारा हो जाता पाँच इंटू और हमारे पास एक यूनिट की वैल्यू छः, तो पाँच छक्का तीस साल। अगर हमसे मदर की आयु पूछता तो हमारा राइट आंसर होता तीस साल, लेकिन हम इसे डॉटर का पूछा है इसलिए इस सवाल का राइट आंसर हुआ ऑप्शन नंबर टू तीस साल, और ऑप्शन नंबर टू छः साल। और अगर कहीं मदर की आयु पूछता तो हमारा आंसर हो जाता तीस साल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, और आज की वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। ये सभी मध्य प्रदेश में आए हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, ये आपके आने वाला जो मध्य प्रदेश का पुलिस का एग्ज़ाम है उसके लिए बहुत उपयोगी साबित होने वाला है। तो आइए देखते हैं आज की वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। ए और बी एक कार्य को तीस दिन में समाप्त कर सकते हैं, वे एक साथ बीस दिन काम करते हैं, फिर ए अकस्मात कार्य छोड़ जाता है, बी दिए हुए कार्य को पच्चीस दिन में पूरा करता है। तो कितने दिनों में बी अकेला कार्य करेगा, ये हमें बताना था। दोस्तों टाइम एंड वर्क का सवाल इसमें बोला है कि दोनों मिलकर एक साथ जो होते हैं बीस दिन काम करते हैं। तो हमारे पास दिया है कि ए प्लस बी जो होते हैं वो किसी कार्य को कितने दिन में कर रहे हैं, हमारे पास तीस दिन में करते हैं। तो इनका एक दिन का जो काम आएगा वो हमारे पास एक बटे तीस काम आएगा। और इस प्रकार वह कितने दिन काम करते हैं, बीस दिन काम करते हैं। तो इनका जो होगा बीस दिन का जो काम आ जाएगा यह हमारे पास दो बटे तीन काम हो जाएगा। अब जो हमारे पास शेष काम बच गया, तो हमारे पास जो शेष काम बच गया उसको एक में से माइनस कर देंगे। तो एक में से माइनस करें तो तीन एक कम तीन, यह हमारे पास बच जाएगा एक बटे तीन काम। इस एक बटे तीन काम को जो होता है वो कौन करता है, बी करता है। कितने दिनों में करता है, ये हमारे पच्चीस दिनों में करता है। तो इसमें पूछा बी अकेला कितना काम करेगा, तो उसको हम चूँकि जमाते हैं, चूँकि बी जो होता है वो हमारा एक बटे तीन काम जो होता है वो हमारा कितने दिनों में कर रहा है, ये पच्चीस दिन में कर रहा है। तो पूरा एक काम की अगर हम वैल्यू निकालें, एक काम कितने दिन में करेगा, तो पच्चीस इंटू एक बटे का एक बटे का तीन, तो फिर ये तीन उठ के ऊपर चल जाएगा तो हमारा हो जाएगा पच्चीस इंटू तीन, यानी ये हमारा आ जाएगा सेवेंटी फाइव दिन। तो इस तरह सवाल का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू पचहत्तर दिन। तो जो बी अकेला जो काम करेगा वो पचहत्तर दिन में करेगा। तो दोस्तों ये था आज की वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। जो और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि आगे जो भी वीडियो मैं बना के डालता रहूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे।